मेहस 24 घंटे के अंदर हिजबुल्ला लड़ाकों ने इसराइली सेना पर ऐसा खुंखार और बेरहम हमला किया है कि इसराइल की ब्रदान मंत्री नेतन याहू और रक्षा मंत्री यौफ गैलन्ट के भोश पाक्ता हो गए है इसराइल को रत्ती भर उमीद नहीं थी के हिजबुल्ला तेलवीव के पास इसराइली सेना के गिलॉट बेस को तबा कर सकता है हिजबुल्ला के चीफ नसरल्ला ने डंके की चोट पर दावा किया है कि हिजबुल्ला ने रॉकेट और ड्रोन हमलों से इसराइल के 22 सेनिकों को मार डाला है लिबनान के अलमयादीन टीवी चैनल ने हिजबुल्ला और यॉरप के अपने सूत्रों के आधार पर जो दावा किया है वो हैरान करने वाला है लिबनान के अलमयादीन टीवी चैनल के दावों के मताबिक इसराइल पर हिजबुल्ला ने दो चरणों में हमले किया है अब आपको अनिमेशन के जरीए समझाने की पूर्शिश करते हैं कि आखिर हिस्बॉला ने इसराइली सेना पर इतना बड़ा हमला कैसे किया है अलमयादीन टीवी चानल के मताबिक हिस्बॉला ने इस बार आपरेशन आर्माइन के तहट इसराइली सेना पर हमला किया है खबरों के मताबिक हिस्बॉला लड़ाकों ने इसराइल की राजधानी तेलवीव से कुछ किलोमीटर दूर इसराइली सेना के गिलोट बेस और इन शेमर एयर बेस को निशाना बनाया है हिस्बॉला ने हमले के पहले चरण के तहट इसराइल की खूफिया यूनिट 8200 को निशाना बनाया है दावों के मताबिक शुरू में हिस्बॉला ने अंधादुन रॉकेट से इसराइली बेस पर हमले किये जिसमें से ज्यादतर रॉकेट को इसराइल के आईरन डॉम ने तभा कर डाला हिस्बॉला का दावा है कि ऐसा उसने जानबूच कर किया था ताकि आईरन डॉम की प्रतिरोंद की शमता को खत्म किया जा सके इसके बाद हिस्बॉला ने इसराइल के गिलॉट बेस पर दूसरे चरण का खौफनाक हमला किया हिस्बॉला ने अचानक सैकडो डॉन से इसराइली बेस पर हमले कर दिये डॉन का हमला इतना तेज था कि गिलॉट बेस में बैठे इसराइल खूफिया यूनिट 8200 के सैनिकों को बच्चने का मौका तक नहीं मिला अलमयादीन टीवी चैनल के मताबक हिस्बल्ला के ड्रोन हमलों की वज़ा से इसराइल के 22 सैनिक मारे गए हैं जबकि 74 इसराइली सैनिक बुरी तरह से जखमी है इसराइल के इस हवाई हमले में पंदरा बार एर स्ट्राइक हिस्बुल्ला पर की गई थी इसराइल ने इस हमले के बाद दावा किया था कि उसके हमले में दक्षणी लिबनान में मौझूद हिस्बुल्ला का एक टॉप कमांडर मारा गया है हैरानी की बाद तो यह है कि इसराइल के इतने बड़े दावे के महस दस घंटे बाद ही हिस्बुल्ला ने तलवीव के पास मौझूद इसराइली सेने ठिकानों को तबा और बरबाद कर डाला है हिस्बुल्ला इस हमले को लेकर और क्या दावे कर रहा है जरा ये भी जान लीजिए हिस्बुल्ला का ओप्रेशन अर्बाइन हिस्बुल्ला के दावों के मुताबिक ओप्रेशन अर्बाइन इसराइली सेना के लिए काल साबित हुआ है दावों के मुताबिक हिस्बुल्ला ने महज एक हमले में इसराइल के 22 सेनिकों को जहां मानने का दावा किया है तो वही 74 सेनिक घायल करने का भी दावा किया है हिस्बुल्ला का दावा है कि उसने अपने टॉप कमांडर हज महसिन और पहुच शुकर की हत्या का बतला इसराइली सेना से ले लिया है कमांडर पहुच शुकर को 30 जॉलाई को बेरूत में एक मिसाइल हमले से इसराइल ने मार दिया था हिस्बुल्ला चीफ नसरला के मताबिक ओपरेशन आरबाइन के तहट तेलवीव से 40 किलोमीटर और लेबनान से 75 किलोमीटर दूर इसराइली सेने ठिकानों पर हिस्बुल्ला ने हमले किये है हिजबुल्ला ने इसराइल की खूफिया यूनिट 8200 को निशाना बनाया है जो लगातार दक्षणी लिबनान पर हमले कर रही थी इसराइली सेना भी मान चुकी है कि महज 12 घंटे के अंदर लिबनान की तरफ से हिजबुल्ला ने 30 रॉकेट दागे है हिजबुल्ला के रॉकेट्स ने अलजलील पैन हैंडल को निशाना बनाया है पिछले कुछ घंटों में हिजबुल्ला ने उतरी इसराइल पर 60 से ज्यादा रॉकेट दागे है इसराइली सेना दक्षणी लिबनान में हिजबुल्ला पर हमले कर रही है इसराइली सेना के मताबिक उसने हिजबुल्ला के जैबकिन, कलेले के बहरी आलाके, रशाया अलफकर और येटर पर हवाई हमले किये हैं जब कि एक इसराइली टैंक ने कफर चौबा, अलखियाम पर भेंकर हमले किये हैं इसके अलावा इसराइली सेना ने अलवजानी पर भी हमले किये हैं. हिस्बुल्ला को कमजोर समझना शायद इसराइली सेना की सबसे बड़ी भूल साबित हो चुकी है। जिसमें वो साफ साफ संकेत दे रहें कि हिस्बुल्ला के सफाय के चक्कर में कहीं इसराइल का ही सफाया ना हो जाए। इसराइली सेना के टॉप अफसरों की बात निरर्थक होती जा रही है। इसराइली चैनल 12 के साथ एक इंटर्व्यू में इसराइली जर्नल ब्रिक ने यहां तक कह दिया कि हिस्बुल्ला पर हमले का जूटा प्रचार बंद करें। त्योंकि इसराइली सेना काफी चोटी है इसराइली सेना के पास सिर्फ 6 डिविजन है जो हमास तक को खत्म नहीं कर सकती है। लिबनान में हिस्बुल्ला से सीधी जंग इसराइली सेना की 6 डिविजन नहीं कर पाएगी। और लिबनान युद इसराइल के वजूद पर बहुत भारी पढ़ सकता है। इसराइली जनरल यजजाग ब्रिक खुलम खुला इसराइली टीवी चैनल पर इसराइली सेना को कटगरे में खड़ा कर रहे हैं। इसके पीछे की सबसे बड़ी वज़ा है हिस्बुल्ला की जबरदस सेन निशमता। इसराइली सेना खुद मानती है कि हिजबुल्ला के पास 45,000 लड़ाके हैं जिसमें से 20,000 सक्रिय रहते हैं और 25,000 रिजर्व में हैं हमास के विपरीत हिजबुल्ला के पास शक्तिशाली मिसाइलें और रॉकेटों की सीरीज मौजूद है जिनकी संक्या वॉशिंटन में मौजूद वॉर एक्सपर्ट्स के मुताबक दो लाग तक है हिजबुल्ला की दो लाग मिसाइल और रॉकेट इसराइल के शक्तिशाली ऐरफोस और मिसाइल रक्षा नेटवर्ग को पूरी तरहा से तबा कर सकती है जरा हिजबुल्ला की स्पीडियो को देक है जहाएक विशाल सुरंग में हिजबुल्ला की खतरनाक लागे घातक हत्यारों से लैस दिखाई दे रहे हैं वीडियो में हिजबुल्ला के लड़ाके सूपर सोल्जर्स की तरह नजर आ रहे हैं हिजबुल्ला की सुरंगों की खास बात यह है कि ये लगबग दो मंजिल उची है सुरंग में घातक मिसाईले रोकेट भरे पड़े हैं बड़े बड़े ट्रकों पर सैकडों मिसाईले लदी हुई है चौकाने वाले हिजबुल्ला के वीडियो में नई इमाद फोर्स सुरंग दिखाई गई है अभी तक दुनिया हमास की सुरंगों के बारे में ही जानती थी लेकिन पहली बार हिजबुल्ला ने घातक हत्यारों से लैस सुरंग दिखा कर इसराईल और उनके सयोगियों के होश उड़ा दिये है दावा किया जा रहा है कि एरान के सुप्रीम लीडर खामनेई के कहने पर ही हजबुल्ला ने इसराईली सेना पर हमले तेस किये है हजबुल्ला चीफ हसन नसरल्ला और सुप्रीम लीडर खामनेई के कहने पर हजबुला ने पहली बार सुरंग मिसाइले इसराइल पर हमला करने के लिए खूल दी है इसराइली आर्मी रेडियो के मताबक नेतन याहू सरकान ने इसराइली सेना ने लिबनान में बंबारी कर इसराइली सेना के कई वरिष्ट कमांडरों को मार गिराया है इसके बावजूद हजबुला के हमले रुकने का नाम नहीं ले रहें ऐसे में कयास लगाय जा रहें कि इसराइली सेनिक जल्दी लिबनान में घुसकर हजबुला के खिलाफ जमीनी कारवाई कर सकते हैं हालकि विशेशक्जियों का मानना है कि हजबुला को जड़ से खत्म करना इसराइल के लिए आसान नहीं होगा फिलहाल जिस तरह से हजबुला ने इसराइल के बाईस सेनिकों को मानने का दावा किया है उससे साफ हो गया है कि अब हजबुला और इसराइल में बेहत पूनी जंग समीन पर शुरू हो जाएगी